दिल्ली एनसीआर की हवा में लगातार हो रहे सुधार को देखते हुए जल्द ही निर्माण कार्य और तोड़फोड़ पर लगी रोक में ढील मिल सकती है। जी हां, केंद्रीय वायु गुणवत्ता आयोग के एक अधिकारी का कहना है कि इस संबंध में सोमवार को फैसला आने की संभावना है। पिछले तीन दिन में एनसीआर में हवा की गुणवत्ता में सुधार को देखते हुए आयोग निर्माण क्षेत्र में प्रतिबंधों को लेकर ढील जारी कर सकता है। बीते शुक्रवार को भी आयोग ने दिल्ली एनसीआर में निर्माण और विध्वंस गतिविधियों पर अगले आदेश तक प्रतिबंध जारी रहने के लिए कहा था। हालांकि सार्वजनिक उपयोगिताओं, रेलवे, मेट्रो, हवाई अड्डों और आईएसबीटी, राष्ट्रीय सुरक्षा, रक्षा, स्वास्थ्य सेवा, राजमार्ग, सड़कों, फ्लाईओवर, बिजली और पाइपलाइनों से संबंधित परियोजनाओं को छूट दी गई थी। वहीं कक्षा छह से और उससे ऊपर के छात्रों, कॉलेजों और अन्य शैक्षणिक संस्थानों के छात्रों के लिए भी शारीरिक कक्षाएं फिर से शुरू करने की अनुमति दी थी। इसके साथ ही ये भी कहा गया था कि पांचवीं कक्षा तक के छात्रों के लिए सत्ताईस दिसंबर से शारीरिक कक्षाएं शुरू कर दी जाएंगी। ऐसे में DDMA की एक आधिकारिक अधिसूचना में कहा गया है कि ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को देखते हुए सोमवार यानी कि आज साढ़े ग्यारह बजे समीक्षा बैठक की जाएगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाली बैठक की अध्यक्षता उपराज्यपाल करेंगे। इस दौरान कोविड नाइन्टीन की मौजूदगी और स्थिति की समीक्षा की जाएगी। साथ ही बैठक में स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन, नीति आयोग के सदस्य वीके पॉल, दिल्ली के मुख्य सचिव विजय देव और दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी मौजूद रहेंगे। वहीं आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्री सरकार की ओर से की गई तैयारियों के बारे में अवगत भी कराएंगे।